कि नमस्कार आज का दिन से मेरे लिए अपुर्णिये ख्षती और असहनी पीडा का दिन है मेरे गनिष्ठ मित्र और जपान के पूर्व प्रधानमत्री स्री सिंजो अबे अब हमारे बीश नहीं रहे हैं कि आबाजी मेरे तर साथी थे ही वो भारत के भी उतने ही विश्वस्निय दोस्त थे उनके कारकाल में भारत जपान में उनके जो राजलितिक समन थे हमारे वो को नहीं उन्चाई तो मिली ही है हमने दोनों देशों की सांजी विरासत चुड़े रिस्तों को भी खूब आगे बढ़ाया आज भारत के विकास की जो गती है जापान के सहयोग से हमारे यहां जो कारिय हो रहे हैं इनके जरिये सिंजो अबे जी भारत के जन्मन में सालों तक बसे रहेंगे मैं एक बार फिर दुखी मन से मेरे दोस्त को सद्धान्जली देता हूं साथियों आज का ये आयोजन मेरे और एक गनिष्ठ मित्र अरुन जेटली जी को समर्पीत है बीचों दिनों को याद करते हैं तो उनकी बहुत सारी बाते हैं उनसे जुड़े बहुत से बाक्ये स्वाभाविक रुप से याद आते हैं और यहां बहुत सारे उनके पुराने साथी में देख रहा हूं उनकी औरेटरी हम सब उसके कायल थे और उनके वन लाइनर लंबे अर्षे तक हवा में गूनते रहते थे उनका व्यक्तित्व विवित्ता से भरा था और उनका स्वभाव सर्व मित्र वाला था यहां जितने भी द्योग दिखते हैं हर एक अलग अलग दुनिया है लिकित सब अरुन के मित्र थे यह रुन के सर्व मित्र की प्रिशेस्ता थे और उनके व्यक्तित्व कि इस खुबी को सभी आज भी याद करते हैं और हर को अरुन की कमी मैसुस करता है कि मैं अरुन जेटली जी को अपनी बीनम्र सद्धाजली देता हूं कि साथियों कि अरुन जी की स्पूति में इस लेक्चर का जो विश्य रखा गया है ग्रोट त्रू इंक्लुजिविटी इंक्लुजिविटी त्रू ग्रोट वो सरकार की डेवलप्मेंट पॉलिशी का मूल मंत्र है मैं धर्मन जी का विश्य शुप्षा अभारी हूं कि उन्होंने मारे निमंत्रन को स्विकार किया और मैंने कई बार उनको सुना भी है उनको मैं पढ़ता भी रहता हूं कि उनकी बातों में उनके अध्यान में वह सिर्फ भारत में बोलते हैं तब नहीं दुनिया के अन्य देशों में भी जब जाते हैं तो काफी रिसर्च करते हैं लोकल तच उनकी हर कि एकेनिमिक थिंकिंग में उनकी फिलावसाफी में बहुत सटिक तरीके से वो उसको नीट करते हैं आज भी हम सबने अनुभव किया बहुत यह च्छे ढंक से उन्होंने वाइस्ष्विक परिस्तिति से ले करके हमारे देश के बच्चों तक हमें ले आए उनका बहुत जिस विशय को लेकर के आज अरुन जेटली वेख्यान मारा का हमारा प्रारब हुआ है अगर मैं इसी को सरल भाशा में कहूं तो एक प्रकार से यह थीम मेरी सीधी साधी भाशा में मैं कहूंगा सबका साथ सबका विकास लेकिन इसके साथ ही इस लेक्चर की थीम आज के पॉलिसी मेकर्स के सामने आ रही चुनोतियां और दुविदाव को भी कैप्चर करती है मैं आप सभी से एक प्रस्न पूछना चाहता हूं क्या बिना इंक्लूजन के सही ग्रोध संभव है अब अपने आपको पूछिए क्या बिना ग्रोध के इंक्लूजन के बारे में सोचा भी जा सकता है क्या हेड अब दे गवर्रमेंट के तौर पर मुझे 20 साल से भी अधिक समय से काम करने का अवसर मिला है और मेरे अनुभवों का सार यही है कि बिना इंक्लूजन के रियल ग्रोध संभव ही नहीं है और बिना ग्रोध के इंक्लूजन का लक्ष भी पूरा नहीं किया जा सकता है और इसलिए हमने ग्रोध तू इंक्लूजिविटी का रास्ता प्राया सबके समावेश का प्रयास किया बीते आठ वर्षों में भारत ने इंक्लूजन के लिए जिस पीड के साथ काम किया है जिस केल पर काम किया है वैसा उधारन आपको पुरी दुनिया में कभी भी नहीं मिलेगा बीते आठ साल में भारत ने नव करोड से जादा महलाओं को मुक्त गैस करेक्शन दिया है नव करोड ये संख्या साउथ आफरिका औस्टेलिया सिंगापूर नुजिलेंड इसकी सारी आबादी को भी जोड़ दें तो उससे भी ज़्यादा होती है यहने अब स्केल देखिए बीते आठ साल में भारत ने दोस करोड से ज़्यादा टॉइलेट बनाकर गरीबों को दिये हैं धर्मन जी ने इसका बड़ा पैशन हो करके उलेक किया यह संख्या साउथ कोरिया की कुल आवादी के दोगुने से भी ज़्यादा है बीते आठ साल में भारत ने पैटालीस करोर से ज़्यादा जन्रदन बैंक एकाउंट खोले हैं यह संख्या भी जापांच जर्मनी ब्रिटैन इटली मेक्सिको इनकी टोटल पोपुलेशन से भी करीब करीब उसके बराबर है बीते आठ साल में भारत ने गरीबों को तीन करोर पक्के घर बना कर दिये हैं और मुझे आध है एक बार आपी के मंत्री परिशन के साथ ही इश्वरन से मेरी बात हो रही थी सिंगापूर के मिनिस्टर जब मैं उनको इस्केल बताया था था हाउ सिग्या तो इस्वरन ने मुझे कहा तो आपको तो हर महीं देख जाया सिग्यापूर बनारा पड़ेगा मैं आपको ग्रोथ इंक्लूजिविटी इंक्लूजिविटी थूग्रोथ का एक और उदान देना चाहता हूं भारत में कुछ साल पहले हमने आईश्मान भारत योजना शुरू की थी जिसका अउल एक्थर बंजी ने किया और आने वाले प्रमुख सेक्टर में उन्होंने हेल सेक्टर की चर्चा भी की है इस योजना की विज़े से पचास करोर से ज्यादा गरीबों को अच्छे से अच्छे अस्पताल में और हिंदुस्तान में कहीं भी पांच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज मिलना सुनिश्चित हुआ है पचास करोर लोगों को पांच लाख रुपिये तक मुप्त इलाज बिते चार साल में आईश्मान भारत की विज़े से देश के साड़े तीन करोर से ज्यादा लोगों ने अपना मुप्त इलाज कराया है हमने इस योजना में इंक्लूजन पर फोकस किया गरीब से गरीब जो है आखिर की पंक्ति में बैटा हुआ है उसको भी आरोग्य के समन्द में आवश्चक अच्छी सुविधा मिले है और समय के साथ हमने देखा है वो पहलू तो इंक्लूजन का है लेकिन समय नहीं बताया है कि इससे ग्रोथ का रास्ता भी बनता चला गया जो पहले एक्स्लूडेर थे वह विकास की मुख्यधारा से जुड़े तो दिमांड भी बढ़ी और ग्रोथ के लिए अपर्चुनीट का भी विस्तार हुआ जब भारत की एक तिहाई आबादी जो पहले बहतर हेल्केर की स इस विज़ा मिली तो इसका सीधा प्रभाव यह हुआ कि हेल्थ केर केपिसिटी को उसी हिसाब से खुद को मजबूत करना पड़ा कि मैं आपको बताता हूं कि आईश्मान भारत योजना ने कैसे पूरे हेल्थ केर सेक्टर को ट्रांस्फार्म कर दिया है से 2014 से पहले हमारे देश का एमसरह एवरेश की साल में करिब 50 म Εडیکल को लेज बना करते हैं 10 साल में 50 मेडिकल को ले इतने बड़े देश में जंक्कि भारत में पिछले साथ आठ साल में पहले के मुकाबले चार गुना से जादा याने करीब करीब 209 नए मेडिकल कॉलेज बनाए गए हैं अब आप कल्पना कर सकते हैं कि कहां 50 और कहां 209 और आने वाले अभी 10 साल जब हिसाब लगाऊंगा तो यह मामला बहुत आगे बढ़ने वाला है वो 400 तक पहुंचने वाला है बीचे साथार साल में भारत में अंडर ग्रेजुएट मेडिकल सिस्ट में 75 परसंट की बरोत्री हुई है भारत में अब एन्यूएल टोटल मेडिकल सिट्ट की संग्या बढ़कर लगबग दो गुना हो चुकी है यानि अब देश को कहीं ज्यादा डॉक्टर मिल रहे हैं देश में तेजी से आधुनिक मेडिकल इंफ्रसक्ट निर्माण हो रहा है इंक्लूजिव ने इसके लिए लाई गई एक योजिना का जमीन पर ग्रोग की दुरुष्टी से भी इतना बड़ा प्रभाव हम बिलकुल देख सकते हैं हम उसको आख सकते हैं और मैं तो आपको ऐसी दर्जनों योजिना गिना सकता हूं भारत के डिजिटल इंडिया भ्यान ने जिसका उसे लेक भी थर्मंजे ने किया लगव पांच लाग कॉमन सर्विस सेंटर्स ने गाउं में रहने वाले गरीब तक भी इंटर्रेट की ताकत को पहुँचाया है भारत के भीम यूपियाई ने करोड़ों धरीबों को डिजिटल प्यमेंट की सुविधा से जोड़ा है भारत की स्वनिधी योजना ने रहरी पट्री वाले साथियों को बैंकिंग व्यवस्ता से जूनने का उसर दिया है जो हमारी यहां नगरपाली काम है महानगरपाली का प्रेटाम है जो रही पट्री वाले होते हैं जिनके साथ हमारी depends कानलता होता है डेंट मैंगर होगा नोगा उसके घर में में रही पट्री वालों लीकिन उसको बंक में जगानी होगी यह हाल ता आज हमने इसको जोड़ दिया है उसी प्रकार से भारत ने बहुत बड़ा काम किया है दुनिया उस पर काफी कुछ इन दिनों जो अर्थजात्री लोग है वो लिख भी रहे हैं बड़ी बड़ी एजंसे उसका रेटिंग भी कर रहे हैं भारत का एक इनिसेटिव है कर रहा है और यह एस्परेशनल डिस्टी की कलपना ही है कि हिंदुस्तान के और जीलों की तुल्ना में जो पीछे रहे गए हैं उनकी आकांचाओं को हम एड्रेस करें उनको उस राज्य की टॉप को पोजिशन की बराबरी तक ले आएं और फिर देर उसको नेशनल टॉप क पी बराबरी तक लिया है कि साथ इसका इतना बड़ा पॉजिटिव इंपक्ट हुआ है और एक प्रकार चे इन सो डिस्टुक्त का इंक्लूजन हो रहा है डेवलोप्मेंट की दुनिया में भारत की राष्ट्रिय शिक्षानिती और एक बहुत बढ़ा परेडाइम सिफ्ट है और शिक्षा पर भी धर्मन जी ने काफी बल दिया अपनी बाक्षित में भारत की राष्ट्रिय शिक्षानिती मात्रु भाषा में मदर तंग में पढ़ाई पर जोड़ दे रही है जो अंग्रेजी नहीं जानता जो एक्स्लूडेड है उसे अब मात्रु भाषा में पढ कर आगे बढ़ने का मौका मिलेगा भारत की उडान योजना इसने देश के हमने कई हवाई पट्टियों को जीवंद कर दिया नए एरपोर्ट बनाए दूर दूर टीर टूर टीर सी सिटी में भी हम चले गए और उडान योजना लाए एक फिक्स एमाउट में हवाई जहाद में सफर की एक रचना की भारत की उडान योजना ने देश के अलग-अलग कौनों को हवाई मार्ट से जोड़ा है गरीब को भी हवाई जहाद में उड़ने का होसला दिया है और मैं कहता था हवाई चपल पहनने वाला भी अब हवाई जहाद में बैठेगा कि एंडें बी हो रहा है उसी का पनान में आज भारत के में एविशन सेक्टर का गोथ इतना हो रहा है एक हजार से जादा नए एरकाव के अर्डर बुक हुए है भारत के लिए कि इस देश में एक हजार से ज्यादाने एरकाव खरीद है क्योंकि पैसेंजर वाला जिसके बात की जो मैं गुजरात में जिसको मैंने बहुत मुखर्ता से काम किया था जल जीवन मिशन देश के हर घर को पाइप वॉटर सप्लाई से जोड रहा है नल से जल और उस सिर्फ वो पानी मिलता है नहीं वो उसका समय बचाता है कठिनाईया बचाता है हेल्दी जिशन के लिए बढ़बर मों का रहती झाए उन सारे स्थ मिशन बहुत बड़ा सामाज कि फिसके इसका समपास्थ सभीर शुद पानी यह पीने का शुद्ध पानि यह भी न्युट्रिशन के लिए बच्छों के लिए बहुत महांतोपुन विशन है और हमारा नल से जल सिर्फ तीन साल में ही इस मिशन ने छे करोर से ज़्यादा घरों को पानी के कनेक्शन से जोड़ा है भारत में मोटे तोर पर लगा है हिसाब तो 25-27 करोर घर है उसमें से 6 करोर घरों को पानी पहुचा दिया है यह इंक्लूजिवनेस आज देश के सामान्य मानवी का जीवन आसान कर रही है उससे आगे बढ़ने का होसला दे रही है और किसी भी देश के विकास में इसका कितना महत्वा है यह आप अर्थ जगत के लोग यहां बैठे हैं वह भली भातिस मात को जानते हैं मैं आपको एक और दांग देना चाहता हूं आप भी जानते हैं और यह तो मैंने देखा है कि यूएन में भी इसकी चर्चा होती है सब्सक्राइब के अंदर इन मुद्दों पर चर्चा होती है और वो कह रहा है दुनिया कि मैं दसकुन से अनेक देशों में प्रॉपर्टी राइट्स यह बहुत बड़ा इश्यू बना हुआ है और जो प्रॉपर्टी राइट्स की बात करते हैं तब समाज के जो आखरी ल होते हैं उनके पास कोई दस्तवर्टी होता है सबसे जाना मुसीबत उनको जनली पड़ते हैं लेकिन आपको जानकर के खुशी होगी कि भारत ने इस दिशा में दिश तेजी से काम किया है वह अभूत पुर्वा है और मैं मानता हूं दुनिया के अकेडिमिक्षन दुनिया के ग्रामीर छेत्र में घरोंग और इमारतों की मैपिंग का काम बड़े प्रहमाने पर चल रहा है अभी तक भारत के देड़ लाख गाउं में यह काम हम ड्रोन की मदद से करते हैं ड्रोन से सर्वे होता है और टेक्नालोजी का भर पुरूप्योग होता है और पूरा गाउं से अधिक कामों में ड्रोन से यह सर्वे पुरा गया चुका है और 37,000 स्क्वार किलोमेटर आप कल्पना करिए ड्रोन के मादम से 37,000 स्क्वार किलोमेटर जमीन की मैपिंग का काम हो चुका है मतलब उन घरों से जूड़ी हुई जमीन वाला और 80,000,000 से जादा लोगों के लिए पूरपल्टी कार्ड बनाए जा चुके हैं और यह भी जो मालीख है उसकी सहमती से होता है उसके साथ विचार विमर्स होता है उसके अडोस परोशके लोगों के साथ विचार मिमर्स होता है एक लंबी प्रक्रिया है और इसका मदलब य लोगों को बैंक लोन मिलना आसान हुआ है उनकी जबीन अब कानूनी विवादों से भी बच रही है सात्यों आज का भारत रिफॉर्म्स बाइक कंपल्सन के बजाए रिफॉर्म्स बाइक कन्विक्शन से आने वाले पचीज साल का रोड में प्यार कर रहा है देश आजादी के सो साल बनाएगे तब देश कहां होगा इस लक्ष को लेकर कहें हम आज रोल में बनाब करका आगे बढ़ रहे हैं दसकों पहले देश ने यह देखा था कि जब कोई रिफॉर्म मजबूरी में होता है तो इनके उसके इंस्टिटूसलाइज होने की उमीद कम रहती है जैसे ही मजबूरी कम हो खत्म होती है वैसे ही रिफॉर्म भी बुला दिया जाता है रिफॉर्म जितने जरूरी होते हैं उतना ही जरूरी वो एनवार्मेंट होता है मोटिवेशन होता है पहले भारत में बड़े रिफॉर्म तब हुए जब पहले की सरकारों के पास कोई रास्ता ही नहीं बचा था हम रिफॉरम को नेसेसरी इवल के रुपे नहीं बड़की एक बीन मिं-चौइस को रुपे मानते हैं जिसम्ने राश्टे हित भी है जन हित भी है इसने बित आट साड़ों में हमने जो भी रिफॉरम किये उन्होंने नए रिफॉर्म्स के लिए रास्ते तैयार किये है और उन्जी आज यहां भी होंगे वो संतुष्ठ होंगे कि वो जिस मिशन में भागिदार रहे उसका लाप आज देश को मिल रहा है जी एस्टी हो या आई बीसी इनको लेकर सालों तक चर्चा हुई आज इनकी सभलता हमारे सामने है कंप्रीज एक्ट को डी क्रिमिल्डाइज करना हो कार्पोरेट टैस्टिस को कंप्रेटिटिव बनाना हो स्पेस कोल माइनिंग और अटमिट सेक्टर्स में को खोलना हो ऐसे अनीज रिफॉर्म आज 21 सदी के भारत की सच्चाई है साथियों हमारी पॉलिसी मेकिंग पॉल्स अब पीपल पर आधारी था है हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को सुनते हैं उनकी आवशक्ता उनकी आकाक्षाओं को समझते हैं इसलिए हमने पॉलिसी को पॉप्युलिस्ट इंपल्सिस के दबाव में नहीं आने दिया पॉप्युलिस्ट के अनुसार फैसले लेना और पॉप्युलिजम के सामने हर्थ्यार डाल देने में क्या फर्क होता है ये कोवीड काल में हिंदुस्तान ने देखा है और देखा है ने दुनिया को दिखाया है बड़े बड़े और फ्रसात्री क्या कह रहे थे पैंडेमिक के समझे जब पैंडेमिक आई तो पूरी दुनिया में बड़े बेल आउट पैकेज के लिए डिमांड डिवन रिकवरी के लिए पॉप्युलिस इंपल्स था हम पर भी दबाव था और हमारी आलोचना होती थी यह कुछ कर नहीं रहें कुछ दे नहीं रहें पता नहीं क्या कुछ हमारे लिए कहा गया कि यह भी कहा गया कि लोग चाहते हैं एक्षपर ये चाहते हैं बड़े-बड़े विद्वान ये चाहते हैं लेकिन भारत दवाव में नहीं आया उसने अलग अप्रोच अप्राई और बहुत समझदारी के साथ शांत मन से अप्राई हमने पीपल फर्स अप्रोच के साथ गरीब को सुरुक्षा दी महलाओं किसानो M.S.M.S. पर ध्यान दिया हमने दुनिया से अलग इसलिए कर पाए क्योंकि हमें निया जन्ता क्या चाहती है उसकी क्या चिन्ता है इसका एसाफ है इसलिए भारत की लेकवरी और बाकी दुनिया की recovery में जो फरक हैं वो हम साफ देख सकते हैं साथियों मैं अक्सर maximum government minimum government और maximum governance का आगरे करता रहा हूँ हमारी सरकार ने ऐसे डेड़ हजार कानूनों को खत्म कर दिया है जो लोगों के जीवन में अनावश्यक रूप में दखल दे रहे ते डेड़ हजार कानून और मुझे आद है 2013 में जब भारती जनता पार्ट्री ने मुझे प्यम केंडिडिट बनाया था कि 2014 में चुना होना था तो यह दिल्ली में नहीं व्यापार जिगत के लोगों ने मुझे कारकम के लिए बुलाया था और वह बड़ी थोड़ा गरम मिजाच का बातावन था क्या करोगे डिकना करोगे फ़लाना करोगे सब पूछ रहे थे यह कानून बनाओगे नहीं कानून बनाओगे था बड़ा दबाव था कंडिडेट था चुनाओ के दिनों में हम भी तो जरा है मैंने कहा देखिए आप कानून बनाना चाहते हैं लेकि मैं आपको एक बादा करता हूं मैं हर दिन एक कानून खत्म करूँगा नए बनाने की गारंटी नहीं देता हूं खत्म करूँगा और पहले पांच साल में देड़ हजार कानून खत्म करने का काम पूरा कर दिया साथियों जो कानून जंता सामानेक पर बोज बनते हैं साथियों आपको जानकर के खुशी होगी हमारी सरकार ने तइस हजार से ज्यदा यानि आकड़ा भी आप चोग जाएंगी जी तीस हजार से ज्यदा ऐसे कंप्लाइंसिज को भी कम कर दिया है जो ईज अब बिजनेस में और इस उफ लीमिंग में बादा बने उए थे तीस हजार कम्प्लाइंसिस खतम कर देना यानि जनता जनारदन पर कितना अभुद्पुर्व विश्वास का यूग आया है उसका नतीजा होता है कि हम कम्प्लाइंसिस के बोच से जनता को मुक्त कर रहे हैं और मैंने लान के लिए पुर्शिक कहा था कि मैं चाहता हूं सरकार लोगों की जिन्दिकी से जितनी भार चली जाया है मैं निकालनी है लोगों की जिन्दिकी सरकार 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 मुझार का प्रभाव कम से कम हो लेकिन जिसको सरकार की जरुज ऐए उसको सरकार का अभाव लहो हैं यह दोनों विशिय को ले करके आप चलने का हमने प्रयास किया है आज मुझे आपको बताते हुए संतोस है कि मिनिमम गवर्मेंट की एप्रोच मैक्सिमम आउटपूट्स और मैक्सिमम आउटकंग भी दे रही है हम बहुत तेजी के साथ अपनी केपिसिटी का विश्टार कर रहे हैं और इसके नतीजे आपके सामने हैं कोविड व्यक्षिन का ही उदान ले हमारे देश के प्राइबेट प्लेयर्स ने बहुत ही अच्छा काम किया है लिकिन उनके पीशे पार्टनर इन प्रोग्रेस पार्टनर इन प्रोग्रेस के रुप में सरकार पूरी ताकत के साथ खड़ी रही थे वाइरस आइसोलेशन से लेकर स्पीडी ट्राइल तक फंडिंग से लेकर रेपिड रोल आउट तक जो कंपनिया वैक्षिन का निर्मान कर रही थी उन्हें सरकार का भरपूर सयोग मिला एक और हमारे स्पेश एकोसिस्ट्रिम का है आज भारत पूरी दुनिया में सबसे विस्वफनिया और अत्याधुरिक स्पेश सर्वीस प्रोवाइडर में से एक है इस खेत्र में भी हमारा प्राइवेट सक्टर एकोसिस्ट्रिम बहुत भी बहतनी काम कर रहा है लेकिन उनके पीछे भी पांटनर इन प्रोग्रेस के रूप में सरकार की पूरी शक्ति हैं जो उन्हें हर सुमीदा और जानकर उपलब्द करने में मदब कर रही है जब हम बहुत के डिजिटल पेइमेंट इको सिस्टिम का उधान लेते हैं तो हमारे यहां फिंटेक के साथ ही डिजिटल पेइमेंट से जुड़े कई प्लेयर्स हैं लेकिन यहां भी देखें तो इनके पीछे जैम ट्रीनिटी रूपे यूपी आई और सपोर्टिव पॉलिसी का मजबूत आधार है यहां मैंने केवल कुछ उदहां आपके सामने रखे हैं लेकिन मैं इन्हें दुनिया के लिए एक रिसर्च का वीशे मानता हूं अकडेमिक वर्ड को गहराय में जाने के लिए निमत्रित देता हूं दुनिया भर के एकनोमिस को में निमत्रित करता हूं आईए उसके बारिक्यों को देखिए इस विशाव डेस हनेक बीच आवशक्ता हैं उन सब के वावजुद भी हम किस प्रकार से आगे बढ़ रहे हैं एक प्रकार से देखें तो अब सिफ प्राइवेट सेक्टर या सरकारी वर्चस्वावाले एक्स्ट्रीम मोडेल्स की बाते पुरानी हो चुकी हैं अब समय है कि सरकार की प्राइवेट सेक्टर को पांटनर इन प्रोग्रेस मानकर उन्हें पूत्साहित करें और हम इसी प्राइवेट दोनों सेक्टर पर वरोसा करने की यही स्पिरीट हैं जिसके कारण आज भारत में ग्रोथ के लिए अध्वुत उत्साह दिख रहा है आज हमारा एक्सपोर्ट नए रिकॉर्ड बना रहा है सर्वी सेक्टर भी तेजी से ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रहा है पी ऐलाइ स्कीम का असर मैनिफेक्रिंग सेक्टर पर दिखे देला है मोबाइल फोन सहीट पूरे इलक्रोनिक मैनिफेक्रिंग सेक्टर में कई गुना वृद्धी हुई है आपको जानकर का अश्चर्य होगा जब मैं इस कोरॉना कालखन में टौई को लेकर कर के मैंने कोई की बात करते हैं स्वच्ता की बात कर रहा है कि अब तब बड़ी बड़ी बातों में फसे रहे हैं मेरी बात हैं गले बैठते नहीं थी सिर्फ खेलों आकी फृल मैंने ध्यान दिया खिलों ने बनाने वालो ओप ध्यान इंजरे किया टेकनोलोजी पर ध्यान दिया, इनोवेशन पर ध्यान दिया, फाइनांसियल सक्टर के तरफ ध्यान दिया, अभी तो दो साल पूरे नहीं हुए है, मेरे देश वासी गर्व करेंगे, कि टॉइज का इंपोर्ट इतने कम समय में, इतना घट गया है, वरना हमारी हर घर में खिल लोने भारत के टॉइ, पहले जितना इंपोर्ट होता था, उससे जादा आज एक्पोर्ट होने लग गये हैं, यानि कितना बड़ा पोटेंश्यल, अंटेप था, आपने कहा टूरियम, सेक्मिट में, मैं सहमत हूं आपसे, भारत के टूरियम की संभावना इतनी अपार है, लेकिन हम एक ही जगा पर अटक गए थे, हिंदुस्तान के पूर्ण रूप्वे विश्व के सामने ले जाने का हमने, हमारे हम पता नहीं हमारी मांसिक्ता ही वो खो चुके थी, और मैं तो विदेश की महमान जो भी आते हैं, तो हिंदुस्तान के किसीन किसी स्थान पर ले अगर रखता हूं, तो पचत्तर आइकोनिक साम पर किया ताकि लोगों को पता चले कि टुरिज्व के ऐसे ऐसे डेस्टिनिशन हैं हमारे हां, तुरिज्व के संभावनाए आपने सही भरमाया, पुरे विश्व के लिए बहुत बड़ा आकर्शन का केंदर बन सकता है भारत साथियों हमारे डिजिटल एकोनोमी भी तेजी सा आगे बढ़ रही है, फिजिकल और डिजिटल इंट्रा सेक्टर पर रिकोर्ड निवेश हो रहा है, यानि हमारे ग्रोथ इंजिन से जुड़ा हर सेक्टर आज पूरी शम्ता से चल रहा है, साथियों आज़ादी के यह अम मुझे विश्वास है, हम अपने संकल्पों को सिद्ध करेंगे, 21 सदी में उस मुझाई को प्वाप्त करेंगे, जिसका भारत हकदार है, और जैसा तर्मन जी कुछ चलेंजिज के लिए बता रहे हैं, मैं मानता हूं चुनोतियां है, लेकिन गर चुनोतियां है, तो 130 करोर स कॉल्यूशन भी है, यह देरा विश्वास है, और उन विश्वास को लेकर के, चुनोतियों को ही चुनोतियां देकर के आगे बढ़ने का संकल्प लेकर के चल रहे हैं, और इसलिए हमें इंक्लीजन का रास्ता लिया है, और उसी रास्ते से ग्रोप को भी पाने का इरादा हैं, एक बार फिर अरूर जी को याद करते हुए, मैं अपनी बार्णी को विराम देता हूं, धर्मन जी का विशेश रूप से धन्यवाद करता हूं, आप सब का भी रुदे से बहुत पहुत आभार बेक्तर करता हूं, धन्यवाद!